Welcome friends, आज हम लोग बात करेंगे Finasteride tablet की, जो कि हेयर फॉल में दी जाती है। उसके यूज को, डोज को, कितने दिन चलती है, कितना इफेक्टिव है, क्या साइड इफेक्ट है, प्राइस वगैरह, ये सब हम लोग इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो ये Finasteride tablet खाने की दवाई है जो कि हेयर फॉल में यूज करी जाती है। और इसका जो बेसिक इफेक्ट आता है, ऐसा आता है कि ये एंटी एंड्रोजन या एंटी DTH दवाई, तो एंड्रोजेनिक जो एलोपेशिया होती है उसमें इसका यूज होता है। जो दूसरे तरह की बाल झड़ने की प्रॉब्लम है उसमें ये काम नहीं करेगी। जैसे किसी को अगर न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी है या फंगल इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या ऑटो इम्यून की प्रॉब्लम है, उस केसेस में Finasteride काम नहीं करेगी। सिर्फ करेगी ऐसे लोग जिनको मेल पैटर्न बाल्डनेस है, जिसमें कि हार्मोन का लेवल DTH का जो हेयर फॉलिकल है उस पर एक्ट करता है और हेयर फॉलिकल को श्रिंक कर देता है, राइट। तो ये महिलाओं के लिए नहीं है। सबसे पहले आप ये समझें कि ये महिलाओं में कंट्रा इंडिकेटेड है, सिर्फ पुरुषों में यूज करी जाती है। अब अगर इसके मैं डोज की बात करूं तो ये 1 मिलीग्राम की टेबलेट आती है, जिसको कि 1 मिलीग्राम की टेबलेट रोज़ खानी है। जो ये Finasteride है, ये जो BPH है, प्रोस्टेट की प्रॉब्लम है, जो कि 50-60 साल के बाद होती है, उसमें भी यूज की जाती है। उसमें भी सेम इसका असर है, 5 अल्फा रिडक्टेज इनहिबिटर है, तो जो प्रोस्टेट की साइज है उसको ये सिकोड़ती है। लेकिन वहाँ पे डोज ज़्यादा होता है, 5 मिलीग्राम होता है, यहाँ पे डोज होता है 1 मिलीग्राम, इसलिए इस दवाई के साइड इफ़ेक्ट नहीं आते, राइट। और ये आप एक कोई भी समय सेलेक्ट कर सकते हैं, चाहे सुबह चाहे शाम, खाना खाने के बाद आप खा सकते हैं, दिन में एक ही खानी है। और इसका जो असर आता है, इसका असर आने में थोड़ा सा समय लगता है, कम से कम आप 3 से 6 महीने बाद इसका असर आएगा। खाने को आप काफ़ी लंबा खा सकते हैं, 5 साल 10 साल, जब तक इसका असर आपके शरीर में रहेगा या बाल जब तक आपके मेंटेन होंगे तब तक आप इसको खा सकते हैं, कोई ख़ास साइड इफ़ेक्ट नहीं आता। और ये चूँकि दवाई आपके बालों में ऐसा काम करती है कि ये जो श्रिंकेज की प्रॉब्लम है इसको ये ख़त्म कर देती है, जो हेयर फॉल का सिकुड़ जाता है और बाल गिर जाता है, इसलिए बाल थोड़े लंबे दिन तक चलते हैं, मतलब लंबाई भी बढ़ती है उनकी, थोड़ी ग्रोथ भी ज़्यादा होती है, मोटाई भी ज़्यादा बढ़ती है और थोड़ा बहुत नंबर भी बढ़ सकता है। नंबर बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ता लेकिन थोड़ा बहुत बढ़ सकता है। और ये तभी काम करेगी जब हेयर फॉलिकल बचे हुए हों, मतलब बाल आपके झड़े हैं लेकिन अंदर फॉलिकल बचे हैं, इसलिए अगर किसी को रिसेंट हेयर लॉस हुआ होगा उस केसेस में अच्छा काम करेगी। किसी की उम्र 18 से लेकर 40 साल के बीच में है तब अच्छा काम करती है। एंड्रोजेनिक एलोपेशिया हो तब काम करती है। और महिलाओं में बिल्कुल नहीं देना है, न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी में कोई रोल नहीं है इसका, इन्फेक्शन में कोई रोल नहीं है, फंगल इन्फेक्शन में कोई रोल नहीं है, राइट। दूसरे तरह के अगर बाल झड़ने की समस्या है तो इसमें इसका यूज नहीं है। और कंट्रा इंडिकेशन की बात करें तो किसको नहीं देना है, तो एक तो गर्भवती महिलाओं में नहीं चलेगी, ऐसी महिलाओं जिनमें चाइल्ड बियरिंग एज में है, मतलब कि फर्टिलिटी के एज में है, उसमें नहीं चलेगी। और कोई बच्चा पैदा करने की प्लानिंग कर रहे हैं उस केसेस में भी नहीं चलेंगी।
और इनफैक्ट ऐसे पुरुष जो बेबी करने की प्लानिंग कर रहे हैं उनमें भी ये दवाई बंद कर देना चाहिए प्लानिंग के पहले कम से कम 1-2 महीने, क्योंकि ये दवाई सीमन में से जा सकती है। अब इसके अगर इफेक्टिवनेस की बात करें तो ये दवाई 70 to 80% लोगों में इफेक्टिव रहती है। सारे लोगों में इफेक्टिव नहीं होगी, 70 to 80% लोगों में इफेक्टिव होगी और धीरे धीरे ये दवाई से टॉलरेंस आता है। अब किसमें कितने साल में आता है ये इंडिविजुअल व्यक्ति पे डिपेंड करता है। और दूसरा, ये परमानेंट इलाज नहीं है। परमानेंट इलाज इसलिए नहीं है क्योंकि हमने जो टेस्टोस्टेरोन है उसके लेवल को तो कुछ किया नहीं है, बस DHT के लेवल को ब्लॉक किया है इस दवाई से। जैसे आप दवाई बंद करोगे वैसे ये अगेन प्रॉब्लम बाल झड़ने की शुरू होगी और ज़्यादा तेज़ी से बाल झड़ते हैं। तो ये बात हमेशा दिमाग में रखें कि ये दवाई खाने के बाद जब आप बंद करोगे तो बाल फिर से झड़ने चालू हो जाएंगे और ज़्यादा तेज़ी से इसलिए झड़ेंगे कि जो बाल आपके अभी तक रुके हुए थे इतने सालों में वो एकदम से तेज़ी से झड़ने लगेंगे। तो ये परमानेंट क्योर नहीं है। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें अगर इस दवाई के, फिनेस्ट्राइड ओरल चूँकि 1 मिलीग्राम दी जाती है, राइट, तो इसका साइड इफ़ेक्ट बहुत कम है। मतलब ज़्यादातर जो सेक्सुअल लाइफ है उस पर इफेक्ट आता है। एक तो इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है, इंटरेस्ट कम होता है सेक्सुअल एक्टिविटी में, सीमन का वॉल्यूम वगैरह कम हो जाता है। हालांकि बहुत कम लोगों में होता है, कुछ लोगों में डिप्रेशन होना, बहुत रेयर केसेस में मेल में ब्रेस्ट में मैलिग्नेंसी रिपोर्टेड है। तो ज़्यादातर केसेस में बहुत ही माइल्ड साइड इफ़ेक्ट है, प्लेसिबो जैसा इफेक्ट आता है, साइकोलॉजिकल इफेक्ट है। और स्टडीज़ में देखा गया कि अगर ये दवाई 2-3 साल तक यूज़ करते हो तो ये जो साइड इफ़ेक्ट वाली प्रॉब्लम है ये ख़त्म हो जाती है, टॉलरेंस आ जाता है, राइट। अब आ जाते हैं कि इसकी प्राइस की बात करते हैं। तो मार्केट में कई अलग अलग तरह के ब्रांड्स हैं, लगभग ये 7-8 रुपए की एक टेबलेट पड़ती है, तो आप उस हिसाब से कैलकुलेट कर लो। जो मार्केट के कुछ अच्छे ब्रांड हैं जैसे कि फिनिक्स है, फिनपेसिया है या और बहुत सारे ब्रांड आते हैं, तो 7-8 रुपए की एक पड़ती है। और अब जिस दवाई से संबंधित आपके कॉमन क्वेश्चन है वो ले लेते हैं थोड़े बहुत। तो एक तो कि क्या ये दवाई ज़्यादा डोज में लेने से ज़्यादा अच्छा काम करती है? तो बिल्कुल नहीं, 1 मिलीग्राम ही परफेक्ट डोज है। इससे ज़्यादा लोगे तो आप सिर्फ इस दवाई के साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा आएंगे, राइट, असर इस पर ज़्यादा नहीं बढ़ता। एक क्वेश्चन ये भी लोगों का रहता है कि क्या ये हेयर लॉस को कम्प्लीटली ठीक कर देगी? तो बिल्कुल नहीं करती। जब तक दवाई आप खाओगे तब तक दवाई का असर रहेगा, बंद कर दोगे बाल झड़ना चालू हो जाएंगे, तो ये टेम्परेरी सोल्यूशन है। दूसरा कि क्या इस दवाई को महिलाओं में ले सकते हैं? तो महिलाओं में बिल्कुल नहीं ले सकते, महिलाओं में ये कंट्रा इंडिकेटेड है। अब ये फिनेस्ट्राइड कैसे काम करती है? तो ये DHT level जो होता है, डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन का लेवल, वो कम कर देती है। इससे बाल की जो जड़ है वो सिकुड़ती नहीं है, जो कि एंड्रोजेनिक एलोपेशिया की जो बेसिक प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा एक ये भी क्वेश्चन रहता है कि क्या ये दवाई स्टार्ट करने से पहले DTH का लेवल कराना ज़रूरी है, एंड्रोजन का लेवल करवाना चाहें तो आप करा सकते हैं। हालांकि बहुत ज़्यादा साइंटिफिकली इसका ऐसा एविडेंस नहीं है कि कराना ज़रूरी, क्योंकि ये जो एंड्रोजन रिसेप्टर हैं, DTH receptor हैं, वो स्काल्प में कितने हैं उस बात पे ये डिपेंड करता है, रादर देन कि आपके ब्लड में कितना एंड्रोजन या टेस्टोस्टेरोन है। करा लें तो ठीक है, बेहतर है। इसके अलावा ये दवाई किस तरह के बाल झड़ने की प्रॉब्लम में काम करती है, तो ये दवाई सिर्फ एंड्रोजेनिक एलोपेशिया में काम करती है। दूसरे अदर तरह की, मतलब हर तरह के बाल झड़ने की जो बीमारी है उसकी ये दवाई नहीं है। इसके अलावा क्या इस दवाई से डिप्रेशन वगैरह की शिकायत होती है, तो कुछ केसेस में हो सकती है, राइट। और इस दवाई का असर आने में कितना समय लगता है, तो कम से कम आपको 3 से 6 महीने खाओगे तब इसका असर दिखाई देगा। और क्या इस दवाई से सेक्सुअल लाइफ अफेक्ट होती है, तो बिल्कुल अफेक्ट होती है। तो ये आपकी क्वेरीज हैं, मुझे उम्मीद है कि आपके सारे क्वेश्चंस के जवाब इस Finasteride tablet से संबंधित मिल गए हैं। Thank you so much.